आज हमारे किचन में बनने जा रही है mishti doi की रेसिपी। ये बंगाल की फेमस रेसिपी है। देखिए मैंने कप को उल्टा कर दिया और ये mishti doi गिर नहीं रही है, बहुत अच्छी तरह से जमी हुई है। चाहे ठंडी हो गर्मी हो कोई भी सीजन हो, आप mishti doi जमा सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रहती है ये। और मैं इसे बताऊंगी स्टेप बाय स्टेप कि आपको बनाने में कोई परेशानी भी ना हो। ये देखिए, तो चलिए बनाते हैं mishti doi. तो mishti doi के लिए सबसे पहले हमें ज़रूरत पड़ेगी दही की, और ये मैंने फ्रेश दही रात को बनाकर रखा था। देखिए थोड़ा सा खट्टा रहना चाहिए, एकदम ऐसा भी नहीं है कि खट्टा नहीं रहना चाहिए, थोड़ा सा खट्टा रहना चाहिए, तभी तो दही जमेगा, तभी तो mishti doi बनेगी। तो हम क्या करते हैं, अब इसे छान लेते हैं और इसका एक्स्ट्रा पानी उसे निकाल कर अलग कर देते हैं। तो मैंने कॉटन का कपड़ा बिछा लिया है एक बोल में, उसमें डाल देते हैं दही और इस तरह से एक पोटली बना लेते हैं और जितना हो सकता है हम इस तरह से दबाकर इसका पानी निकाल देते हैं। ये देखिए इसमें से पानी निकल गया है। अब हम क्या करेंगे, एक छन्नी में ले लेते हैं इसको, या कहीं इसी जगह पे आप टांग भी सकते हैं, उससे भी पानी निकल जाएगा। और कोई भारी चीज़ रखकर इसे हम रख देते हैं, फ्रिज में रखेंगे। फ्रिज में रखने से ये ज़्यादा खट्टा नहीं हो पाएगा। और इस पानी को फेंकना नहीं है, इसमें से दही बना सकते हैं आप दोबारा से, या तो आप आटा वगैरह सान सकते हैं। और अब हम एक कढ़ाई में ले लेते हैं दूध, और इसमें 600 सौ एम एल के करीब मैंने दूध लिया है और दूध को बॉयल होने देंगे। तो यहाँ दूध बॉयल हो गया है और इसी तरह से चलाते हुए इसे हम आधा कर लेते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं आप, दूध आधा हो चुका है और अब हम गैस को कर देते हैं बंद। और इसके बाद हम इसकी आगे की प्रोसेस देख लेते हैं कि इसके बाद हमें क्या करना है। तो इसे हम रख देते हैं साइड में और एक दूसरा बर्तन लेना है, चौड़े मुंह वाला लेना है और भारी तले का रहना चाहिए, पतले वाले का तले का नहीं चाहिए हमें। और उसमें बिछा देती हूँ मैं आधा कप शक्कर और धीमी आंच पर धीमे धीमे इसे मेल्ट होने देंगे। इस तरह से पतला में बिछा देंगे, धीमे धीमे मेल्ट होने देंगे। तो आप देख सकते हैं धीमे धीमे मेल्ट हो रहा है ये। और ये देखिए थोड़ा सा इसका कलर भी चेंज होने लगा है। थोड़ा सा इसे चला देते हैं और इसके बाद इसकी पूरी तरह से शक्कर घुल जाएगी। और गैस को एकदम धीमा ही रखना है, नहीं तो ये जलने लगेगा। और यहाँ थोड़ी देर बाद, एक मिनट बाद ही आप देखेंगे इसमें से पूरी तरह से शक्कर घुल जाएगी। ये देखिए शक्कर पूरी तरह से घुल चुकी है। ये देखिए अब बस इसे एक मिनट और पकाना है, धीमी आंच पर ही पकाना है, तेज आंच बिल्कुल भी नहीं करना है, नहीं तो चाशनी जल जाएगी। तो ये कैरेमल हो चुका है, बन चुका है। अब हम गैस को बंद कर देते हैं और जो हमने दूध तैयार किया था उस दूध को धीरे धीरे इसमें डालेंगे। तो इसमें से झाग जैसा निकलेगा, लेकिन आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, बस इस तरह से चलाते रहना है। और चाशनी थोड़ी सी जमेगी, लेकिन आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह से दूध डालते जाइए और हिलाते जाइए, अपने आप चाशनी पूरी तरह से मेल्ट हो जाएगी। ये देखिए पूरी तरह से चाशनी मेल्ट हो चुकी है। अब हम जो दूध बचा हुआ था उसमें डाल देते हैं कैरमल वाले दूध को इस तरह से। तो ये कैरमल वाला हमारा दूध बन चुका है। अब इसे पकाने की ज़रूरत नहीं है, कुछ भी नहीं करना है, बस इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है।
अब हम ले लेते हैं एक बोल, उसमें हमारा लटका हुआ जो दही है जिसे हमने पानी निकालने के लिए छोड़ा था, तो एक घंटा हो गया है ये। अब हम इसे दूसरे बोल में ले लेते हैं और इसे फेंट लेते हैं। एकदम क्रीमिश टेक्सचर का इसे हम बना लेते हैं इस तरह से फेंटते हुए। इस तरह से फेंटने से इसके पूरे तरह से जो दाने रहते हैं वो दाने ख़त्म हो जाते हैं। आप चाहें तो इसे छन्नी से छान भी सकते हैं, जिससे पूरी तरह से दाने इसके ख़त्म हो जाएंगे। तो ये देखिए एकदम क्रीमिश टेक्सचर बनकर ये तैयार हो गया है। बस दो से तीन मिनट ही लगता है और ये क्रीम जैसा हो जाता है। मैं आपको दिखा रही हूँ, देखिए एकदम क्रीमिश टेक्सचर है, बिल्कुल भी दाने नहीं है इसमें। अब हम क्या करेंगे, दूध हमारा ये जो ठंडा हो गया था, मैंने थोड़ा सा इसे गर्म कर लिया है। ठंडा हो गया तो थोड़ा सा गर्म कर सकते हैं, हल्का सा इतना करना है कि हम उंगली डाल सकें और उंगली हमारी जलनी नहीं चाहिए, इतना गर्म रहना चाहिए बस। अब हम दूध को दही में धीरे धीरे डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। ये देखिए, और इसी तरह से पूरे दूध को हम डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे। फिर से थोड़ा सा दूध डाल देते हैं और मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए हमने पूरे दूध को, कैरेमल वाले दूध को दही में मिक्स कर दिया है और ये गाढ़ा होने लगा है। ये देखिए ये अभी से गाढ़ा होने लगा है और इसे हम रख देते हैं साइड में। और मैंने mishti doi को जमाने के लिए इस तरह के कुल्हड़ लिए हैं। अगर आपके पास मिट्टी के बर्तन है तो बहुत अच्छी बात है, मिट्टी के बर्तन में बहुत अच्छा mishti doi जमती है, तो अगर आपके पास है तो आप उसी में बनाइए, नहीं तो आप स्टील के बर्तन में भी जमा सकते हैं। मेरे पास ये कांच का बर्तन था, इसे ले लेते हैं। कुल्हड़ थे चीनी मिट्टी के, उसे भी ले लेते हैं और इसे हम भर देते हैं। पूरा पैक नहीं करना है, थोड़ा सा खाली रखेंगे क्योंकि दही जमता है तो थोड़ा सा ऊपर आता है। और अब हम कुल्हड़ को भी भर दिया हमने, इसे भी थोड़ा सा खाली ही छोड़ेंगे। अब हम क्या करेंगे, सभी को कवर कर देते हैं। तो कवर करने के लिए मैंने इस तरह से किचन फॉइल रहता है उसमें कवर कर देते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो पेपर वगैरह भी लगाकर आप कवर कर सकते हैं। और इसी तरह से कवर कर देते हैं। और इसमें मैं दूसरा कांच वाला है, इसमें कवर इस तरह से नहीं करूंगी, मेरे पास इसका ढक्कन रखा हुआ है तो मैं ढक्कन लगा देती हूँ। एयर टाइट ढक्कन है, उसे लगा देते हैं। और इसे लगाने के बाद हम इसे आठ घंटे तक इसी तरह से जमने देंगे। अगर ठंड का टाइम है तो ज़्यादा टाइम ले सकता है, गर्मी का टाइम है तो कम टाइम में भी जम जाता है। तो थोड़ा सा मौसम हमारे यहाँ ठंडा है तो मैंने कढ़ाई को हल्का सा गर्म किया है, उसमें पेपर रख देते हैं और इसके बाद रख देते हैं हमारी mishti doi को और इसे हम ढककर आठ से नौ घंटे के लिए छोड़ देते हैं, क्योंकि मौसम ठंडा है तो थोड़ा ज़्यादा टाइम भी ले सकता है ये। और इस तरह से ढक देते हैं और छोड़ देते हैं। अब आप देख सकते हैं आठ से नौ घंटे के बाद हमारी mishti doi एकदम जम चुकी है। ये देखिए, मैं इसे उल्टा करके दिखा रही हूँ आपको, बिल्कुल भी ये गिर नहीं रही है। तो अभी नवरात्र चल रहे हैं, इस तरह से mishti doi बनाकर आप एंजॉय कर सकते हैं। और मिलते हैं अगली वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ में। तब तक आप एंजॉय कीजिए mishti doi को।